हेलो गाइस, आप देख रहे हैं YG Law और मैं हूं वाईजी। आज का हमारा टॉपिक है law of torts में strict and absolute liability. काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो इसको अपन काफ़ी डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत सारे केसेस डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Strict liability भी एक तरह की लाइबिलिटी है जो कि बनाई गई थी, मतलब ये कॉन्सेप्ट बनाया गया था Rylands v. Fletcher के केस में। अब जैसा कि नाम से दिख रहा है, strict liability मतलब लाइबिलिटी है लेकिन थोड़ी और ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। अब इस केस में क्या हुआ था, फ्लेचर जो था, जो डिफेंडेंट था, उसने एक रिजर्वायर कंस्ट्रक्ट करवाया था। फ्लेचर ने ये रिजर्वायर एक इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर से बनवाया और उस इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर ने इस रिजर्वायर को बनाते हुए नोटिस किया कि पुरानी मिल जो थी वहाँ पे, जो ज़मीन पे मिल थी, उसके माइन शाफ्ट्स थे और वो माइन शाफ्ट्स को उसने इग्नोर मार दिया ये बनाते हुए। और ये माइन शाफ्ट को इग्नोर करने की वजह से इन माइन शाफ्ट में फ्लडिंग हो गई, ऊपर जो रिजर्वायर पानी सारा नीचे आ गया और वो पानी सारा चला गया रायलैंड यानी कि जो अपना प्लेंटिफ है उसकी माइंस में, और सारी माइंस बेकार कर दी, ख़राब कर दी, डैमेज कर दिया। तो ऑब्वियस सी बात है रायलैंड ने डैमेजेस के लिए फ्लेचर पे केस कर दिया। अब फ्लेचर यहाँ पे बोला कि भाई मुझे तो पता ही नहीं था कि नीचे कोई माइन शाफ्ट भी है, इसने ज़मीन खरीदी होगी नहीं, कोई पुराना माइन शाफ्ट होगा। और दूसरी बात, अगर मुझे पता भी होता तो मेरी गलती थोड़ी ना है, तो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर की गलती है। तो देखो ये दोनों जो बहाने हैं ना, अपन डिफेंसेस को बहाने बोलते हैं YG Law पे, तो ये दोनों जो बहाने हैं ये काफ़ी सही बहाने हैं कि पहली बात अगर पता ही नहीं था तो वो नेग्लिजेंस नहीं थी और इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर की गलती है। तो फिर इसके रिप्लाई में कोर्ट ने बोला हप यू आर लायबल, कोई बहाने नहीं चलेंगे, लायबल मतलब लायबल, चुपचाप रायलैंड को पैसे दो जितना उसका नुकसान हुआ है। ये लाइबिलिटी की रीजनिंग ही strict liability है और ये ब्लैकबर्न ने दी। ब्लैकबर्न Ryland v. Fletcher में जज थे और उनके हिसाब से कि अगर आप कोई खुद के काम के लिए, मतलब खुद का कोई जो यूजुअल काम नहीं होता, अनयूजुअल काम, प्रॉफिट मेकिंग हो या कोई छाप कर रहे हो स्पेशल काम, खुद के काम के लिए ऐसा कुछ सामान लाते हो जो अगर एस्केप कर गई तो वो नुकसान कर सकती है, मिसचिफ कर सकती है किसी और के राइट के साथ, मतलब प्रॉपर्टी राइट के साथ या किसी और के पर्सनल राइट के साथ, मतलब कुछ भी वो मिसचिफ कर सकती है और वो चीज़ भाग गई, ठीक है, वो कुछ भी हो सकता है। वो जैसे रिजर्वायर में पानी था वो हो सकता है, वो कोई शेर आपने रख रखा है घर के अंदर तो वो शेर भाग के किसी को खा गया तो वो शेर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, जो भी चीज़ मिसचिफ कर सकती है और वो भाग गई तो आपकी जिम्मेदारी होगी। अब ब्लैकबर्न ने इसमें डिफेंसेस दिए हैं। एक तो दिया है कि प्लेंटिफ की गलती है, जो केस कर रहा है उसी की गलती है, तो चलो ठीक है, तो आपकी strict liability भी नहीं होगी, strict liability में भी आपकी लाइबिलिटी नहीं होगी मतलब। और विस मेजर मतलब एक्ट ऑफ गॉड, और इसके अलावा भी एक्सेप्शन है। अब पॉइंट ये उठता है कि अगर इन्होंने बोला कि इसके एक्सेप्शन है, तो एक्सेप्शन तो डिफेंसेस तो टॉर्ट के होते हैं ना, यही सारे होते हैं, एक्ट ऑफ गॉड और प्लेंटिफ डिफ़ॉल्ट और ये सब, मतलब plaintiff is the wrong doer होता है। तो फिर ये strict liability में स्पेशल क्या है, इसको स्ट्रिक्ट क्यों बोलते हैं? गाइस जनरल डिफेंसेस में हमने देखा कि आठ जनरल डिफेंसेस होते हैं। वैसे जनरल डिफेंसेस का वीडियो ऑलरेडी बन चुका है बहुत सारे केस लॉज के साथ, तो वो यहाँ पे आ जाएगा, तो आप देख लेना अगर आपको देखना है तो।
हाँ, तो जनरल डिफेंसेस में अगर देखें तो आठ जनरल डिफेंसेस होते हैं जो सारे टॉर्ट्स में मिलते हैं, लेकिन Strict Liability स्ट्रिक्ट इसलिए है क्योंकि इसमें ये सारे जनरल डिफेंसेस नहीं मिलते। इसमें inevitable accident, private defence, mistake और नेसेसिटी नहीं मिलता है। इसमें सिर्फ वॉलेंट्री नॉन फिट इंजूरिया यानी कि कंसेंट ऑफ द प्लेंटिफ या प्लेंटिफ की खुद की गलती या फिर एक्ट ऑफ गॉड और स्टैट्यूटरी अथॉरिटी का डिफेंस मिलता है। और एक इसमें एक्स्ट्रा डिफेंस मिलता है, वो डिफेंस होता है एक्ट ऑफ थर्ड पार्टी। तो इसलिए ये थोड़ी स्ट्रिक्ट है क्योंकि इसमें इनएविटेबल एक्सीडेंट का डिफेंस नहीं मिलता। इनएविटेबल हो कि ना हो हमको फ़र्क नहीं पड़ता, अगर ये सारे डिफेंसेस नहीं है तो आप लायबल हो। प्राइवेट डिफेंस Strict Liability में अप्लाई नहीं होता है। अप्लाई इसलिए नहीं होता क्योंकि एसेंशियल वही है, डेंजरस थिंग, वो एस्केप और वो कुछ डैमेज करता है, तो आप प्राइवेट डिफेंस कहाँ कर रहे हो उस पूरे एक्ट में, तो वो केसेस में आता ही नहीं प्राइवेट डिफेंस। मिस्टेक कोई डिफेंस नहीं है Strict Liability में और नेसेसिटी भी कोई डिफेंस नहीं है Strict Liability में। तो ये सारे एक्सेप्शन हैं Strict Liability के और ये सारे जनरल डिफेंसेस हैं, इसलिए ये स्ट्रिक्ट मानी जाती है। अब जैसे जनरल डिफेंसेस वाले वीडियो में हमने देखा था कि Nichols versus Marsland, Nicol versus Marsland का केस था। इस केस में क्या हुआ था कि एक वाटर रिजर्वायर बनाया था और वो वाटर रिजर्वायर के बनाने के बाद एकदम अनफोर्सिन बारिश हुई थी, बहुत ही खतरनाक बारिश हुई थी, जिसकी वजह से वाटर रिजर्वायर फट गया था और फ्लड हो गया था दूसरे जो अपना प्लेंटिफ है उसका लैंड। यहाँ पे Strict Liability का ही एक्सेप्शन अप्लाई करके, एक्ट ऑफ गॉड अप्लाई करके, ठीक है, और इसमें लाइबिलिटी हटा दी थी। स्टैट्यूटरी अथॉरिटी अपन डिस्कस कर ही चुके हैं, plaintiff own default, consent of the plaintiff, ये सारे एक्सेप्शन समझाने की जरूरत नहीं है, जनरल डिफेंसेस के वीडियो में समझा चुका हूँ मैं already. Act of third party क्या होता है? एक्ट ऑफ थर्ड पार्टी मतलब कौन? अनजान थर्ड पार्टी या फिर आपके जान पहचान का थर्ड पार्टी या फिर कौन, है ना? तो ये एक सवाल उठता है। तो सबसे इसमें इंपॉर्टेंट एक ही बात है, क्या इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर थर्ड पार्टी होगा? तो सबसे पहली बात तो देखो, Ryland वर्सेस Fletcher में भी इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर ने ही बनाया था, ठीक है, वो रिजर्वायर, और लाइबिलिटी की थी अपनी प्लेंटिफ पे तब भी। तो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को जहाँ तक केस लॉ की स्टडी से दिख रहा है थर्ड पार्टी नहीं मानते, और ये इंडिया में भी प्रूव हो चुका है। इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर की फॉल्ट के बाद भी लाइबिलिटी लगाई गई, किस केस में? टीसी बालकृष्णन मेनन वर्सेस टी आर सुब्रमण्यम में, सुब्रमण्यन में। अब इसमें क्या हुआ था कि जो अपना प्लेंटिफ था उसने एक पटाखा बनवाया, आतिशबाजी। आतिशबाजी उसने बनवाई एक इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर से, पूरा काम इसी का था। अपने घर के अंदर इसने ये फिर पटाखा बनाया, कोकोनट शेल है ये, कोकोनट शेल के अंदर ही कुछ इसने डाले होंगे बारूद वारूद, और फिर इसमें आग लगा दी आसमान में फायरवर्क्स देखने के लिए। लेकिन वो आसमान में जाने की बजाय वहाँ पास वाले क्राउड में चला गया घर के बाहर, और आँख फूट गई एक बंदे की, मतलब इंजरी हो गई, आँख नहीं फूटी, इंजरी हो गई। तो उसने केस करा, तो फिर अपने टी आर सुब्रमण्यम जी ने बोला कि ये तो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर की गलती है, तो कोर्ट ने इधर Strict Liability के प्रिंसिपल के हिसाब से इनको लायबल करा। एक डेंजरस चीज़ थी वो आपका कोकोनट, और वो कोकोनट आपके घर से एस्केप करके बाहर जाके डैमेज कर दिया, तो आपकी गलती है। अब असेंशियल्स अपन ने डिस्कस तो कर ही लिए हैं बार बार केसेस वेसेस में, लेकिन एक बार ढंग से डिस्कस करना ज़रूरी है विद केस लॉज इंपॉर्टेंट। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ है डेंजरस थिंग। तो डेंजरस थिंग कुछ भी हो सकती है, कोई जानवर से लेके कोई पॉइजनस ट्री से लेके कोई पानी का रिजर्वायर से लेके कोई एसिड की फैक्ट्री का कंटेनर, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, डेंजरस थिंग। सेकेंड एसेंशियल है एस्केप। एस्केप मतलब क्या? एस्केप ऐसे समझो कि Crowhurst versus Amersham burial board है, ये केस था। इस केस में एमरशम बुरियल बोर्ड की बाउंड्री के बाहर एक पॉइजनस ट्री जो उनके एरिया में उग रही थी उसकी डाली बाहर आ रही थी, और जो दूसरा प्लॉट था, जो एडजेसेंट प्लॉट था, वो किसी और का था, उसकी कैटल ने वो डाली से पत्तियां खा ली और कैटल को पॉइजनिंग हो गई और कैटल को मतलब नुकसान हो गया, बीमार हो गई, मर गई, जो भी हुआ होगा, ठीक है। तो उन्होंने मांगे पैसे कि डेंजरस थिंग ही थी आपके एरिया में, लैंड में, और वो एस्केप कर गई क्योंकि हमारे लैंड के ऊपर तक उसकी डाली आ रही थी, तो आपको कंपनसेशन देना पड़ेगा। तो कोर्ट ने बोला बिल्कुल देना पड़ेगा, सही बात है, Strict Liability अप्लाई करी। लेकिन मान लो डेंजरस थिंग है और वो एस्केप ना करे, जैसे पॉइंटिंग वर्सेस नोक्स में वही एमरशैम बुरियल बोर्ड जैसे एक डेंजरस उग रहा था कोई प्लांट, और प्लेंटिफ का हॉर्स, पॉन्टिंग का हॉर्स खुद उस एरिया में घुसा और वो पॉइजनस क्या बोलते हैं चीज़ खा ली। अब पॉइजनस प्लांट डेंजरस थिंग है, लेकिन वो एस्केप थोड़ी ना करी थी पॉन्टिंग वर्सेस नोक्स में, तो वो एस्केप नहीं करी थी, तो इसमें Strict Liability में नहीं दिया कंपनसेशन, क्योंकि एस्केप ही नहीं करी ना। ऐसे ही तीसरा केस रीड वर्सेस लायंस में, इसमें क्या एक एम्यूनेशन फैक्ट्री थी, मतलब गोली बारूद बनाने की फैक्ट्री। अब वो फैक्ट्री के अंदर कोई एम्यूनेशन एक्सप्लोड हो गया, लायंस जो वहाँ पे काम करती थी, ठीक है, वो इंजर हो गई, तो उसने पैसे मांगे Strict Liability के अंदर कि डेंजरस थिंग थी और उसकी वजह से मेरे को डैमेज हो गया। लेकिन कोर्ट ने बोला कि एस्केप कहाँ हुआ, उसके एम्यूनेशन फैक्ट्री के अंदर ही है ना, ऑब्वियसली डेंजरस थिंग है और एस्केप भी है, लेकिन उसकी फैक्ट्री के अंदर ही है। नेक्स्ट एसेंशियल है non natural use of land. Non natural use of land मतलब कि कुछ आउट ऑफ द ऑर्डिनरी कर रहे हो आप, जो डे टू डे बेसिस पे लोग नहीं करते। सोचाकी वर्सेस सास वाला जो केस था, इस केस में क्या हुआ था कि एक फायर प्लेस थी, जो घरों के अंदर फायर प्लेस होती है ना गर्म करने के लिए घर को, तो वो जो अपने ठंडे इलाके होते हैं हर जगह होती है, हर घर में वो हो सकती है, ऑर्डिनरी सी चीज़ है। उससे फायर फैल गई और वो फायर इसके लैंड से एस्केप कर गई। फायर डेंजरस थिंग है, एस्केप भी कर गई, लेकिन क्योंकि यहाँ पे non natural use of land नहीं था तो लाइबिलिटी नहीं करी, सोचाकी वर्सेस सास में लाइबल नहीं करा Strict Liability के अंदर। ऐसे ही नोबल वर्सेस हैरिसन के केस में लैंड था, लैंड के ऊपर पेड़ उग रहा था, नॉर्मल पेड़ उग रहा था, काफ़ी बड़ा हो गया था, पॉइजनस वॉइजनस कुछ नहीं था, लेकिन वो पेड़ उगा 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 और उसकी डाली उस लैंड के बाहर प्रोट्रूड कर गई, बाहर निकल गई और फिर वो डाली टूट गई और वो गिर गई नीचे एक व्हीकल पे जो हाईवे पे चल रहा था ज़मीन पे, तो वो डैमेज हो गया, पूरा इंजरी हो गई। तो इस केस में भी Strict Liability नहीं लगाई गई क्योंकि प्लेंटिफ की कोई गलती नहीं थी और सबसे बड़ी बात non natural use of land नहीं था। घर में नॉर्मल सा पेड़ उगाना non natural use of land नहीं होता।
Absolute liability का प्रिंसिपल बनाया गया था M C Mehta versus Union of India 1987 case में। अब इसमें एक बात ध्यान रखना कि ये भोपाल गैस लीक वाला केस नहीं है, ये केस है oleum gas leak वाला, जो sri ram food and fertilizer industry में हुआ था, जो कि दिल्ली में थी, भोपाल में नहीं। भोपाल वाला जो केस था वो इस केस में इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर था। कोर्ट को अच्छे से याद था कि एक और केस हुआ था, बहुत लार्ज स्केल लीकेज हुआ था एक गैस का, और उस गैस की वजह से 3000 लोग मर गए थे भोपाल के अंदर, यूनियन कार्बाइड प्लांट के अंदर ये हुआ था। ये जो oleum gas leak वाला केस है जिसमें Absolute Liability आया, इसमें 3000 लोग जितने लोग नहीं मरे थे, कम हुआ था डैमेज, बहुत ही कम, लेकिन फिर भी इतना हुआ था कि कोर्ट के दिमाग में आ गया बात कि देखो ये पहले भी हो चुका है और ये दोबारा हो गया और ये आगे भी हो सकता है। तो कोर्ट ने इस केस में फॉलो नहीं करा टॉर्ट का जो रूल होता है Strict Liability वाला। उन्होंने बोला कि हमको नहीं पता अंग्रेजी क्या बोल रहे हैं, हम हमारा खुद का करेंगे। इन्होंने Absolute Liability का प्रिंसिपल इवॉल्व किया और Ryland वर्सेस Fletcher का जो प्रिंसिपल था Strict Liability का, साफ साफ लिख दिया कि वो जो नया रूल है वो Strict Liability नहीं है, Absolute Liability है। अब इस Absolute Liability का मतलब है कि Absolute Liability, इसका मतलब है कि आपने इतनी बड़ी फैक्ट्री खोल रखी है, यूनियन कार्बाइड जितनी बड़ी आप कंपनी हो या फिर आप sri ram food and fertilizer जैसी बड़ी इंडस्ट्री हो, तो आपके यहाँ से अगर डेंजरस थिंग एस्केप करती है तो भले भगवान की गलती हो भले किसी की गलती हो, ठीक है, आपको पैसे देने पड़ेंगे क्योंकि इतने सालों से प्रॉफिट कमा रहे हो, तो इतना रिस्क तो आपको लेना पड़ेगा कि आपकी जिम्मेदारी है कि आप रखो अपनी डेंजरस थिंग अपने पास, बाहर नहीं निकलने दो, कोई एक्सेप्शन नहीं है। यही डिफरेंस है Strict Liability और Absolute Liability में कि कोई एक्सेप्शन नहीं है। इसमें भगवती, जैसे कि ब्लैकबर्न थे उसमें जज, Strict Liability, ये बहुत बार पूछते हैं कि Strict Liability का प्रिंसिपल Ryland वर्सेस Fletcher में किसने दिया, तो ब्लैकबर्न ने दिया। ऐसे ही जस्टिस भगवती ने दिया Absolute Liability का प्रिंसिपल। जस्टिस भगवती ने बोला कि देखो डेवलपमेंट हो गए हैं साइंस में बहुत बड़े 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 बड़ी बनती है इंडस्ट्री आजकल, और कॉन्स्टिट्यूशनल में भी डेवलपमेंट हो गए हैं बड़े बड़े, और आर्टिकल 21 और ये सब भी आ गया है, और अब एकदम अलग टाइप की इकोनॉमी है, और जो पूरा इंडस्ट्रियलाइजेशन भी होता है वो खतरनाक स्केल पे होता है, इतने बड़े बड़े प्लांट होते हैं, उसमें आप इतना खतरनाक खतरनाक सामान रखते हो, तो अब टाइम आ गया है कि अपन है ना इंग्लिश कोर्ट ने जो इतने साल पहले प्रिंसिपल दिया था ना लाइबिलिटी का स्ट्रिक्ट, उससे ऊपर उठ जाएं और थोड़ी हायर लाइबिलिटी इन इंडस्ट्रीज़ पे या ऐसी एंटिटीज़ पे जो भी ये काम करती हैं डेंजरस सब्सटेंसेस से रिलेटेड, इन पे अपन एक स्ट्रिक्टर लाइबिलिटी लगाएं, स्ट्रिक्ट से ज़्यादा, तो एब्सोल्यूट लगा दी इन्होंने। कोर्ट ने दो रीज़न दिए जस्टिफाई करने के लिए कि जो इंटरप्राइज है जो ये इतना खतरनाक काम कर रही है, जैसे वो यूनियन कार्बाइड ने गैस वाला इतना काम कर दिया था कि गैस वैस रख रखी है इतनी खतरनाक कि 3000 लोग मर गए और उस काम से प्रॉफिट कमा रही है, तो उनकी ऑब्लिगेशन है कि वो कंपनसेट करे उनको अगर किसी को सफरिंग हो रही है उनके काम में कोई दिक्कत से। तो सही बात है, इतने सालों तक आप प्रॉफिट कमा रहे हो तो आप भुगतान भी करो अगर आपने नुकसान करा तो। दूसरी बात, जो एंटरप्राइज है सिर्फ वही रोक सकती है यार, मतलब एक यूनियन कार्बाइड में अगर पूरा का पूरा इतना बड़ा गैस चैम्बर है तो उसकी सिक्योरिटी कैसे करनी है, उसको लीकेजेस से कैसे बचाना है और उसमें जो ट्रबल शूटिंग है वो सब कैसे करनी है, वो इस एंटरप्राइज को तो पता होगा, यूनियन कार्बाइड को पता होगा, अड़ोसी पड़ोसी के घर में रहने वाले लोग थोड़ी ना आके बताएंगे कि इसकी सुरक्षा कैसे करो, या फिर वो थोड़ी ना इंतजाम करेंगे। सिर्फ आपके पास ही रिसोर्सेज हैं कि आप उसको कैसे कर सकते हो, हैजार्ड्स को और डेंजर को मिनिमाइज, तो आपकी जिम्मेदारी है पूरी, तो आप ध्यान रखो अपनी जिम्मेदारी का। और एक और बात ध्यान रखना कि इसमें एंटरप्राइज की बात करी है, इंडिविजुअल पे Absolute Liability नहीं लगाई, सिर्फ एंटरप्राइज में लगाई है। Strict Liability इंडिविजुअल पे भी हो सकती है, Absolute Liability सिर्फ एंटरप्राइज पे हो सकती है, सिंगल इंडिविजुअल पे नहीं हो सकती है। सिंगल इंडिविजुअल Absolute Liability जैसे लेवल का काम कर भी नहीं पाता, एंटरप्राइज ही करती है। तो गाइज ये हो गया हमारा स्ट्रिक्ट और Absolute Liability कंप्लीट। तो गाइज वीडियो अच्छा लगा, और अच्छा लगा क्या, अच्छा तो लगा ही है क्योंकि एंड तक देख रहे हो तो अच्छा ही लगा होगा, तो लाइक मार दो, और ज़्यादा अच्छा लग गया तो कमेंट मार दो, और नए हो और अभी तक देख रहे हो तो फिर तो तुमको भी अच्छा ही लगा होगा तो Subscribe कर दो, क्योंकि देखो सीधी बात है, Subscribe करने से तुम्हारे घर का दो किलो आटा कम तो हो नहीं जाएगा, तो कर दो Subscribe. और यहाँ पे टॉट की प्लेलिस्ट आएगी वो देख लेना, और जिनके एग्जाम्स हैं उनको बेस्ट ऑफ लक। फाड़ देना पेपर एकदम, मतलब ऐसे फाड़ मत देना लिटरली, मतलब अच्छा करना, मेटाफोर था वो, मतलब मुहावरा था, अच्छा करना, बेस्ट ऑफ लक।